रेल एवं मेट्रो रेल से संबंधित किसी भी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए रेलवे लाइफ एलपी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में शेयर करना मत भूलिए।
हेलो दोस्त, RRB ALP परीक्षा एक अब्लिक अठारह अब समाप्त होने के कगार पे है, क्योंकि प्रोसेस बहुत हो ही रहा है, अब ज्वाइनिंग की प्रोसेस बाकी है। अब लोगों का सवाल ये आ रहा था कि रेलवे लाइफ एलपी चैनल का क्या कारण हुआ जिससे प्रोग्रेस नहीं हुआ। कुछ लोग कहते हैं कि चैनल का एटीट्यूड गलत है, कुछ लोग कहते हैं कि कुछ और है, कुछ लोग अपने तरीके से कहते हैं क्योंकि वो उनकी Analysis है। लेकिन मैं अपने तरफ से आपको Analysis करके पांच कारण बता दूं जिसके कारण से रेलवे लाइफ एलपी चैनल का मेहनत करने के बावजूद बहुत पीछे रह गया लोगों से। तो ये पांच कारण एक एक करके आपको यहाँ गिनाएंगे। जो कारण है कि यूट्यूब पे प्रोग्रेस करना और सही चीज़ें बताने में क्या-क्या कारण बीच में आती है, वो सारे चीज़ें आपके पास होंगे और जो चैनल पे इस पे होंगे शुरू से उन्हें सारी चीज़ें पता होगी। एक एक करके आपको समझाते हैं। तो पहला कारण, बिना देरी किए हुए कॉपी। कॉपी कहने का मतलब ये है कि आप किसी भी कंटेंट को क्रिएट करते हैं, अपने हिसाब से आपने क्रिएट किया और उसको अपने चैनल पे अपलोड किया, उस वीडियो को कोई भी देख सकता है, वो यूट्यूबर भी हो सकता है या आपकी एक व्यूअर भी हो सकता है। अब आपके व्यूअर देखते हैं, आपके व्यूअर शेयर करते हैं तो आपकी चैनल की प्रोग्रेस बहुत जो अच्छी से होगी, क्योंकि आपके चैनल पे आपके व्यूअर द्वारा आपका काम आपके व्यूअर करते हैं, आपके सब्सक्राइबर करते हैं, वो आगे तक लोगों तक पहुंचाएंगे। लेकिन अगर उसी कंटेंट को कोई कॉपी कर लिया जाए, कोई यूट्यूबर देख ले और उसी कंटेंट को सेम के सेम अपने चैनल पे अपलोड कर दिया जाए और वो चैनल बहुत बड़ा हो, तो आपका प्रोग्रेस यहीं बंद हो जाती है। सबसे बड़ी कारण है, और ये कहने में मुझे कोई शर्म नहीं और कोई टेक्निकली पता नहीं, क्योंकि मैं सब लोगों को क्लियर बता दिया है कहाँ कहाँ कॉपी और कैसे कैसे हुआ है। उसमें से एक एग्जाम्पल आपको बता दूंगा, ग्रुप डी हैदराबाद का। मैंने पाँच दिन मेहनत करके पास क्वालिफाई, पीटी क्वालिफाई और डिसक्वालीफाई को काउंट किया था, क्योंकि वो चैनल वहाँ पे ग्रुप डी बहुत बड़ी वैकेंसी थी, सबको अलग-अलग करके लाया, किसी ने एक मिनट में कॉपी किया अपने चैनल पे अपलोड, सेम डाटा कर दिया, लेकिन मैंने वहाँ पे पास और फेल में दो-दो कैंडिडेट का चेंज कर दिया था, जिसके कारण से कॉपी पकड़ी गई।
उसी तरह और बहुत सारे एग्जाम्पल है। मैंने एप टू आपका एप टू टेस्ट के लिए शुरुआत में दो तीन वीडियो ऐसे ऐसे अपलोड किए, उसको भी कॉपी कर लिया गया और भी सारी चीज़ें कॉपी किया गया। और ये सब लोग जानते हैं कॉपी कहाँ होता है, कॉपी मास्टर कौन है। तो एक कारण है चैनल प्रोग्रेस कम होने का कि आपकी कंटेंट को ही पहले ही रोक लिया जाता है और अपने चैनल पे कह के बाबा ही लिया जाता है, जिसके कारण से रेलवे लाइफ एलपी की चैनल में प्रोग्रेस होने में बाधा जरूर ये बना है। चलिए इसको भी अगर पार करते तो दूसरा कारण आपके पास बना ऑफिशियल न्यूज। रेलवे लाइफ पूरी हिस्ट्री में आपकी एलपी, सीबीटी, एलपी नोटिफिकेशन से लेके आपकी एग्जाम तक में कोई भी ऐसा न्यूज नहीं दिखाया जो ऑफिशियल नहीं हो। कहने का मतलब ये है कि ऑफिशियल न्यूज नहीं दिखाने से चैनल की प्रोग्रेस का क्या अंतर पड़ता है। तो लोग कहेंगे कि ये तो आप गलत बोल रहे हैं। तो यहाँ समझने की ये ज़रूरी है कि मैं अगर कह दूँ कि RRB भुवनेश्वर पे अभी रिजल्ट आया है, ध्यान दीजिएगा, तो कितने कैंडिडेट हमारे चैनल पे उस व्यू को देखेंगे? दस देखेंगे, बीस देखेंगे, हज़ार देखेंगे, दो हज़ार देखेंगे, पाँच हज़ार देख लेंगे। उसके बाद सारे लोग कहाँ जाएंगे? भुवनेश्वर की वेबसाइट पे जाएंगे और वहाँ से जाके उस डाटा को लिंक करेंगे, देखेंगे, अपनी शेयर करेंगे। ये होता है ऑफिशियल न्यूज़ देने में आपकी प्रॉब्लम। लेकिन अगर आप अनऑफिशियल न्यूज़ देते हैं, न्यूज़पेपर से देते हैं, तो आपको कैंडिडेट को या व्यूअर को ये नहीं पता होता कि वो डाटा कहाँ है, क्योंकि वो डाटा उनको मिलेगा नहीं। जो होगा शेयर उस चैनल पे, वीडियो के चैनल की शेयर की जाएगी। यानी आपने न्यूज़पेपर दिखा दिया, आपने कोई कटिंग दिखा दिया, आपने कोई ट्रेडिंग न्यूज़ वगैरह या कोई भी सोशल मीडिया के न्यूज करके आपने दिखा दिया, जिससे क्या होगा कि आपको उस पर अच्छी व्यू मिल जाएगी और आपका चैनल का प्रोग्रेस अच्छा होगा, लोग बाही बाही कहेंगे और चैनल की प्रोग्रेस थोड़ी सी बढ़ेगी ही, कम नहीं होगी। लेकिन जब आप ऑफिशियल न्यूज़ देंगे तो सब लोग RRB की वेबसाइट पर जाएंगे और आपकी जो एक्चुअल कारण है वो थोड़ा स्लो हो जाएगा, चैनल प्रोग्रेस स्लो हो जाएगा। दो कारण हो गए। तीसरा कारण आपके पास है कठोर भाषा। लोग बोलते हैं कि कठोर भाषा का यूज किया जाता है चैनल में, और मैं हमेशा कहता हूँ कि सच्चाई तो कड़वी ही होती है, भाषा कड़वी नहीं है। अगर सच्चाई आप जानना चाहते हैं तो कभी न कभी कड़वी लगेगी ही, क्योंकि जब मैंने बोल दिया आपको कि एलपी में पहले पोस्ट अलॉटमेंट हो गई तो बहुत लोगों को दुख होता है, क्योंकि उन्हें नहीं पता। लेकिन ऑफिशियल तो यही है कि आपकी पोस्ट अलॉटमेंट प्रोविजनल रूप से हो गई थी, बस उसको वेरीफाई करना था आरआरबी को कि उस पोस्ट के लिए आप सूटेबल हैं या अनसूटेबल हैं। बस यही है कठोर भाषा में और अच्छी भाषा में अंतर। अगर मैं कह देता आपको कि आपका अभी कोई भी पोस्ट मिल जाएगा, सारा पोस्ट आपके लिए ओपन है, तो चैनल को प्रोग्रेस कराने में आप भी योगदान देते और आपको भी लगता कि ये मीठी भाषा बोलता है और मीठी भाषा सबको अच्छा लगता है, चाहे वो गलत हो या कुछ और हो, उससे रिजल्ट आपको मिले या ना मिले, आपको कानों को सुनने में बहुत आनंद आएगा। अगली बात करते हैं ईमानदारी। ईमानदारी बहुत होनेस्टी चीज़ है जिसके बारे में सबको होना चाहिए, मैं ऐसा मानता हूँ। और हर समय कोशिश यही रहता है कि जितना ईमानदारी किया जाए वो अच्छा है। अगर एक मैं वीडियो बनाता हूँ, RRB RRB मान लेते हैं, यहाँ पे मैं कोई भी एक ले लीजिए, चेन्नई ले लेता हूँ। मैं अपने थंबनेल में चेन्नई लिखता हूँ तो केवल इस व्यू को चेन्नई वाले ही कैंडिडेट देखेंगे, लेकिन अगर ये मैं चेन्नई नहीं लिखता, लिखूंगा एक और ज्वाइनिंग आ गई, एक और ज्वाइनिंग आ गई, तो इक्कीस आरआरबी है, इक्कीस आरआरबी के कैंडिडेट जरूर इसको क्लिक करके एक बार देखने की कोशिश करेंगे, चाहे वीडियो एक सेकंड देखें, चार सेकंड देखें या एक मिनट देखें, पूरी देखने की तो मैं बात नहीं करूंगा, क्योंकि उन्हें लगेगा कि हो सकता है मैंने इलाहाबाद भरा है, इलाहाबाद का होगा, किसी को लगेगा गुवाहाटी का होगा, किसी को लगेगा पटना का होगा, किसी को लगेगा मुजफ्फरपुर का होगा, किसी को लगेगा चेन्नई का है, किसी को लगेगा कि ये तिरुवनंतपुरम का है, किसी को लगेगा कि ये मुंबई का है। यानी कन्फ्यूजन उनके पास क्रिएट होगा और उनको लगेगा कि आप सही काम नहीं किए हो, बाद की रिप्लाई आएगी। लेकिन आप ईमानदारी से आरआरबी चेन्नई लिख दिए तो चेन्नई वाले ही कैंडिडेट आपके व्यू को देखेंगे, जिसके कारण से आपकी चैनल पे व्यू कम से कम कहें तो वन फाइव कम हो जाएगा। यानी आपके चैनल पे व्यू उस वीडियो का अगर पचास हज़ार आने वाला था तो उस पे आपका व्यू दस हज़ार हो जाएगा। ये है ईमानदारी का लॉस, और ये लॉस सब लोग जानना चाहिए कि इससे होती है ईमानदारी का लॉस। दूसरी चीज़ें और भी है इसके कारण ईमानदारी में और बहुत सारी चीज़ें हैं, उसको रहने दीजिए। लेकिन सीधी सी एक सवाल एक बताया जा रहा है कि अगर आप सही चीज़ किसी को बताएंगे तो आपकी चैनल की प्रोग्रेस कम होगी, ना कि ज़्यादा। तीसरी और सब फाइनल और पहला कंडीशन ये है सच्चाई। सच्चाई ये है कि अगर आप ईमानदारी और सच्चाई और लास्ट में कठोर भाषा जो तीसरा नंबर पे है, तीनों को यूज कर लीजिए तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला। कैसे, मैं बताता हूँ आपको एग्जाम्पल से। सबसे पहले मैं आपको बता दूं सच्चाई में कि मैंने आपको F two test, F two test जिसको साइको टेस्ट बोले थे, इसके लिए मैंने छप्पन वीडियो बनाया था।
इसमें से कम से कम 50 लोगों ने ऐसे कमेंट किया यूट्यूब पे, 50 लोगों ने मुझे और पर्सनली किया और 100 से 150 लोग ऐसे भी मिले जिन्होंने प्रत्यक्ष रूप से ये स्वीकार किया था कि मैंने दस हज़ार रुपये दे के साइको का क्लास किया, लेकिन ये छप्पन वीडियो में जो मिला वो कहीं नहीं मिला था। तो चैनल पे सच्चाई के साथ आप काम किए, फिर भी आपको इसका रिवार्ड क्यों नहीं मिला, ये समझना चाहते हैं आप? बिल्कुल। तो मैं बताता हूँ कि भीड़ वहीं जाती है जहाँ पे उनकी सही चीज़ें को पूरा नहीं होके उनकी भावनाओं से खेला जाए। यानी आप पढ़ाई कराएंगे, स्टडी पे आएंगे, टॉपिक पे आएंगे, तो अगर एक लाख फॉर्म भरी है तो एक लाख फॉर्म में से करीब करीब बीस परसेंट लोग आपको सही मानेंगे, बाकी अस्सी परसेंट जो लोग हैं केवल आपको टांग खींचने वाले मिलेंगे। उनके पास यही करने का टाइम है, यानी आपके उस चैनल को ना तो सब्सक्राइब कर सकते हैं ना आपके चैनल को अच्छी बात लिख सकते हैं। बस आपकी टाइम वेस्ट करेंगे, उल्टी भाषा लिखेंगे और ऊपर से आपके चैनल के टाइम बर्बाद साथ में करेंगे, क्योंकि आप दूसरा काम भी नहीं करो। बीस परसेंट लोग ऐसे होते हैं जो सही उस कंपटीशन में भाग लेने वाले वीडियो देखते हैं यूट्यूब पे, तो अस्सी परसेंट लोगों के लिए आप अगर भागना है तो ये सच्चाई आपको छोड़ना पड़ेगा, उनके साथ मीठी मीठी बातें करना होगा। जैसे ही उनको बोलेंगे वो कह रहे हैं यस, तो आप भी कह दीजिए यस, वो नो कह रहे हैं तो आप भी कह दीजिए नो। बहुत बढ़िया, आपकी चैनल अच्छा प्रोग्रेस करेगी। तो आपको इन पांच कारणों में क्या लगता है? सच्चाई, ईमानदारी, कठोर भाषा, ऑफिशियल न्यूज और कॉपी, इन सारों में मैंने कहीं आपके साथ पारदर्शी किया है या सही Analysis है? तो अगर इसका अगर आप जवाब देना चाहते हैं तो चैनल आपके सामने है और सारी information जो आपके पास प्रोवाइड किया गया है, हम भी आपके सामने, आप भी आपके सामने। कहाँ से शुरुआत, एक एक करके आपको बताते हैं। पहली पहली बार मैंने आपको बताया था सी बी टी वन के बारे में कि सी बी टी वन की जब एग्ज़ाम होगी इसका कट ऑफ आपकी पोस्ट बाई आएगी। लोगों ने बोला नहीं सी बी टी टू में पोस्ट बाई आएगी, लेकिन सी बी टी वन में भी कट ऑफ पोस्ट बाई आई। हालांकि दूसरी रिजल्ट आई उसमें आपका रिवाइज रिजल्ट बोल सकते हैं, उसमें कट ऑफ को केवल क्वालिफाई कर दिया गया था, क्योंकि कुछ लोगों का ऑब्जेक्शन था कि RRB सिलेक्शन मेरा बाद में हुआ और मुझे मौका नहीं मिला इतना उस तरीके से, जिसके कारण से इस कट ऑफ को हटा दिया गया। यहाँ भी कुछ लोगों ने, मैंने सही बताया, लोगों ने अपने तरीके से बताया या जो बताया, जिसके कारण से इस चैनल को काफ़ी नुकसान हुआ। दूसरा कारण मैंने आपको सी बी टी टू के लिए बोला, सी बी टी टू के शुरुआत के लिए जब कट ऑफ की शुरुआत हुई थी तो सी बी टी वन का कट ऑफ तो सही गया था, सी बी टी टू में जो कट ऑफ आई थी इसमें करीब करीब सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट सही हुआ था, तीस परसेंट गलत हुआ था।
अब इसके बारे में मैंने उस चीज़ को सबको बता दिया कि ये टेक्निकली होता क्या है। मैंने टेक्नीशियन का कटअप के लिए नहीं बोला सी बी टी टू में किसी को, क्योंकि सी बी टी टू में टेक्नीशियन का कटअप तीस नंबर से लेके 95, 92 नंबर तक जाती है। इसको कैसे आप वेरीफाई या जस्टिफाई करा सकते हैं, मैंने लोगों को बोला, लेकिन बहुत सारे टेक्नीशियन के कैंडिडेट इस एग्ज़ाम में थे, वो नाराज़ हो गए। तीसरी कारण आपको एफ टू टेस्ट में दिखाएंगे। एफ टू टेस्ट की जो बारी आई उसमें भी कई लोगों ने जो बताया, मैं पहले ही बता दिया इतनी कैंडिडेट का ऐसा हुआ। चौथी कारण आपके साथ शेयर अगर करना चाहेंगे तो आपका पार्ट बी के बारे में। पार्ट बी के बारे में हमने इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए कवर किया था सिलेबस का, और करीब करीब ऐसे कैंडिडेट मुझे थाउजेंड के पास मिले जिन्होंने मिनिमम बीस प्रश्न अटेम्प्ट किया था और मैक्सिमम तक पचास वाले। केवल यूट्यूब के दस, बारह, पंद्रह या तीस वीडियो देख के उन्होंने इतनी अटेम्प्ट कर लिया। एक कह रहे हैं कि उसमें प्रश्न ये था, ये भी एक मायने था। हालांकि कुछ लोगों ने बोला कि बहुत सारे हमने कोचिंग किया, बहुत सारे क्लास किया, C B T two touch नहीं हुआ था। हालांकि इस हर समय जब जानते हैं कि जब एग्ज़ाम देते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको अपनी मेहनत करनी पड़ती है। कोई आपको केवल प्रश्न का लेवल, कंसेप्ट और कुछ प्रश्न का आइडिया दे सकता है, लेकिन फिर भी यहाँ लोगों का ये हुआ। तो यहाँ पे आप कहने का मतलब ये है कि चैनल ने मेहनत किया, लेकिन उसकी कॉपी, उसकी ऑफिशियल न्यूज, उसकी कठोर भाषा, उसकी ईमानदारी और उसकी सच्चाई को इनकैश कहीं और किया गया। इनकैश करने का मतलब है कि अपने लिए यूज करना, ये बहुत डिफ़िकल्ट रहा इस चैनल के लिए। फिर भी हम अभी बहुत उम्मीदवान है, हमारा एक ही लक्ष्य रहता है कि सही न्यूज़ दिया जाए, चाहे व्यू कम हो चाहे व्यू ज़्यादा हो, केवल कैंडिडेट जो अच्छे हैं उनकी हेल्प मिल जाए, यही मेरा टारगेट है। Thank you, धन्यवाद।